नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Khajuwala Ki Kocktail में। दोस्तों, यदि आप Rajasthan board कक्षा दसवीं के विद्यार्थी हैं तो दोस्तों आप अच्छी तरह से जानते होंगे कि अब आपके गणित के paper में समय बहुत ही कम रह चुका है, क्योंकि दोस्तों आपका गणित का paper 12 April को होने वाला है। और दोस्तों यदि आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो दोस्तों आप चिंता मत कीजिए, क्योंकि मैं गणित मैथमेटिक्स के कुछ ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर आया हूँ जिनके आने का चांस आपके paper में बहुत बहुत ज़्यादा है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारे इस paper को। तो देखिए, इसमें आपको शुरुआत में कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं वो दिए गए हैं। सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर दी गई उत्तर पुस्तिका में लिखना है। जिन प्रश्नों में आंतरिक खंड है उन सबके उत्तर एक एक साथ लिखने हैं। और साथ ही यहाँ पे हिंदी और अंग्रेजी रूपांतरण है, तो यहाँ पे आपको हिंदी भाषा का प्रश्न को सही मानना है। दोस्तों तो चलिए अब हम देखते हैं हमारा पहला प्रश्न। दोस्तों पहले प्रश्न के अंदर आपको 12 बहुविकल्पीय प्रश्न है वो देखने को मिलेंगे। तो चलिए पहला बहुविकल्पीय प्रश्न देखते हैं। इसमें आपको कहा है, एक ऐसी संख्या जिसके एक और स्वयं के अतिरिक्त कोई गुणनखंड ना हो तो वो संख्या क्या कहलाती है। तो जैसे कि ए ऑप्शन भाज्य संख्या, बी ऑप्शन अभाज्य संख्या, सी ऑप्शन सम संख्या और डी ऑप्शन विषम संख्या। तो जल्दी से दोस्तों इसका करेक्ट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। मैं देखता हूं कि कौन सा विद्यार्थी होशियार है और किस विद्यार्थी की तैयारी गणित विषय में अच्छी है। चलिए आगे देखते हैं दूसरा प्रश्न। इसमें दोस्तों आपको कहा है, यदि x की क्यूब प्लस ए की क्यूब में x plus ए का भाग दे दिया जाए तो शेषफल है वो क्या होगा। तो आपको फिर से ए बी सी डी यहाँ पर चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कि कौन सा दोस्तों इसका शेषफल है वो होने वाला है। दोस्तों तो अब आप आगे देख सकते हैं हमारे पास में इस paper का जो तीसरा प्रश्न है वो आता है। इसमें आपको कह रखा है समीकरण x square plus p x plus q is equals to के दो मूल हैं, जैसे कि मूल एक और मूल दो, ठीक है, ये हमारे पास में दो मूल हैं। तो समीकरण q x square minus p x plus one is equals to zero के मूल कौन से होंगे। तो आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दे रखे हैं। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए चौथा प्रश्न, द्विघात समीकरण आपको दे रखी है, तो इसके जो मूलों की प्रकृति है वो कौन सी होगी। वास्तविक समान होगी कि वास्तविक भिन्न होगी कि काल्पनिक समान होगी या फिर आपके पास में काल्पनिक भिन्न होगी। दोस्तों तो अब आप आगे देखिए हमारे पास में अब पांचवा जो प्रश्न है वो आता है। इसमें आपको कहा है कि 16 पदों वाली समांतर श्रेणी दो कोमा पाँच कोमा आठ कोमा ग्यारह का अंतिम पद है वो क्या होगा। तो आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, उनपचास। दोस्तों जल्दी से मुझे इसका करेक्ट आंसर है वो कमेंट बॉक्स में बताइए। आगे आप देखिए छठा प्रश्न हमारे पास में आता है, यदि प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं का माध्य तीन एन बटा पाँच है तो n का मान क्या होगा, ये दोस्तों आपसे पूछा है।
चलिए अब हम आगे देख लेते हैं। हमारे पास में सातवां प्रश्न आता है, इसमें आपको कहा है यदि बिंदु x, y बिंदुओं दो कोमा एक और एक कोमा माइनस दो से समान दूरी पर है, तो दोस्तों आपको बताना है कि इक्वेशन क्या बनेगी। ठीक है, चलिए दोस्तों अब आगे देखते हैं। हमारे पास में आठवां प्रश्न वो आता है, इसमें आपको कहा है कि टेन पैंतालीस डिग्री प्लस कोट पैंतालीस डिग्री का मान है वो क्या होगा। तो देखिए एक दो तीन और फिर जीरो। दोस्तों आपको बताना है कि इसका मान है वो क्या होने वाला है। आगे देखिए हमारे पास में नौवां प्रश्न आता है, टेन ब्रैकेट नब्बे डिग्री माइनस छत्तीस डिग्री इसका मान क्या होगा। तो देखिए सेक छत्तीस डिग्री, कोट छत्तीस डिग्री, साइन छत्तीस डिग्री या फिर टेन छत्तीस डिग्री। तो जल्दी से दोस्तों बताइए कि इसका मान है वो क्या होने वाला है। दोस्तों तो अब आप आगे देखिए, हमारे पास में अब इस पेपर का जो दसवां प्रश्न है वो आता है। इसमें आपको कहा है माध्य x, माध्यिका y और बहुलक z इसके बीच में संबंध है वो कौन सा है। तो देखिए option A, option B, option C, option D, यानी कि दोस्तों आपको माध्य, माध्यिका और बहुलक एक्स वाई जेड के अंदर जो संबंध है वो बताना है। आगे देखिए हमारे पास में ग्यारहवां प्रश्न है, किसी श्रेणी का बहुलक मूल्य कितना होगा। तो देखिए मध्यवर्ती मूल्य, सर्वाधिक बारंबारता वाला मूल्य, न्यूनतम बारंबारता वाला मूल्य या सीमांत मूल्य। तो आपको ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। आगे आप देखिए बारहवां प्रश्न आता है, ताश के बावन पत्तों में यादृच्छिक रूप से एक पत्ता चुने जाने पर उसके हुक्म का पत्ता होने की प्रायिकता क्या होगी। तो दोस्तों आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, जल्दी से दोस्तों बताइए कि हुक्म का पत्ता होने की प्रायिकता है वो कितनी होने वाली है। आगे आप देखिए दूसरा प्रश्न, जिसमें दोस्तों आपको रिक्त स्थान भरने हैं, यानी कि दोस्तों आपको रिक्त स्थान वाले प्रश्न मिलेंगे। तो देखिए पहला प्रश्न, इसमें दोस्तों आपको एक स्थिति दे रखी है, इस स्थिति में रैखिक समीकरण युग्म है वो दोस्तों कौन सा होता है, ये दोस्तों आपको बताना है। तो अब आप आगे देखिए दोस्तों, हमारे पास में दूसरे का जो दूसरा प्रश्न है वो आता है, इसमें आपको समांतर श्रेणी दे रखी है ये वाली, और दोस्तों इसमें आपको प्रथम पद ए है उसका मान बताना है और सर्वंतर डी है वो क्या होगा उसका मान भी बताना है। आगे देखिए तीसरा प्रश्न, इसमें आपको कहा है ऐसी सरल रेखा जो वृत्त की परिधि को केवल एक बिंदु पर स्पर्श करती है उस दोस्तों सरल रेखा को क्या कहते हैं। आगे देखिए चौथा प्रश्न, यदि समतल में किसी बिंदु P के निर्देशांक एक्स वाई हों तो तृतीय चतुर्थांश में स्थिति है वो क्या होगी। आगे देखिए आप प्रश्न one minus sine square theta bracket बंद sine square theta is equals to क्या होगा, ये दोस्तों आपको बताना है। चलिए आगे देख लेते हैं। हमारे पास में दोस्तों आगे छठा प्रश्न आता है, आंकड़े आपको दे रखे हैं तो परिसर है वो क्या होगा ये दोस्तों आपसे पूछा है। चलिए आगे देखते हैं तीसरा प्रश्न, जिसमें दोस्तों आपको अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है वो दिए होंगे। तो देखिए पहला प्रश्न, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा छियानवे और 404 का एचसीएफ ज्ञात करना है। दूसरा प्रश्न देखिए, यदि व्यंजक एक्स क्यूब माइनस दो एक्स प्लस एक का गुणनखंड एक्स माइनस एक है तो शेषफल आपको लिखना है।
आगे देखिए तीसरा, एक्स स्क्वायर माइनस नौ के शून्यांक आपको ज्ञात करनी है। चौथा देखिए प्रश्न, निम्न समीकरण निकाय के हल की प्रकृति ज्ञात करनी है। ठीक है दोस्तों दोस्तों तो अब आप आगे देखिए, हमारे पास में पांचवा जो प्रश्न है वो आता है। इसमें आपको कहा है यदि समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस आठ x plus k is equals to zero के मूल समान हो तो के का जो मान है वो आपको ज्ञात करना है। आगे आप देखिए छठा प्रश्न, द्विघातीय सूत्र लिखना है दोस्तों आपको, यानी कि क्वाड्रेटिक फॉर्मूला क्या होता है ये दोस्तों आपको बताना है। आगे सातवां प्रश्न, किसी वृत्त की त्रिज्या और उस पर खींची गई स्पर्श रेखा के मध्य कोण है वो आपको ज्ञात करना है। तो इस प्रकार से दोस्तों paper है वो रहने वाला है। आगे देख सकते हैं हमारे पास में आठवां प्रश्न आता है, किसी वर्ग के सम्मुख शीर्ष माइनस पाँच कोमा चार और तीन कोमा दो हैं, तब इसके विकिरण की लंबाई आपको ज्ञात करनी है। तो इस प्रकार से दोस्तों paper है वो पूरा रहने वाला है। तो अब आप आगे देखिए दोस्तों, हमारे पास में नौवां प्रश्न आता है। इसमें आपको साइन साठ डिग्री गुणा कोस तीस डिग्री प्लस साइन तीस डिग्री गुणा कोस साठ डिग्री का मान आपको ज्ञात करना है। दसवां प्रश्न है, यहाँ पे आपको वैल्यू लिखनी है, राइट the value of चार इंटू साइन अठारह डिग्री बटा कोस बहत्तर डिग्री। आगे देखिए ग्यारहवां प्रश्न, बहुलक के किसी प्रश्न को हल करने की एक स्थिति निम्न है, बहुलक वर्ग की बारंबारता ज्ञात आपको करनी है। तो ये दोस्तों आपको बहुलक को हल करने की स्थिति है वो दे रखी है। आगे देखिए बारहवां प्रश्न, एक पासे के उछाल में अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता ज्ञात करनी है, यानी कि दोस्तों प्राइम नंबर आने की प्रोबेबिलिटी है वो क्या होगी, ये दोस्तों आपको बताना है। दोस्तों तो अब आप आगे देख सकते हैं, हमारे पास में चौथा प्रश्न है वो आता है। इसमें आपको कहा गया है कि दर्शाइए कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक छः क्यू प्लस एक और छः क्यू प्लस तीन और छः क्यू प्लस पाँच के रूप में होता है, जहाँ क्यू क्या है, कोई पूर्णांक है। आगे पांचवा प्रश्न, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यांकों का योग और गुणनफल क्रमशः माइनस एक बटा चार और प्लस एक बटा चार है। आगे देखिए छठा प्रश्न, निम्न रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए, दो एक्स प्लस तीन वाई इक्वल्स टू ग्यारह और दो एक्स प्लस चार वाई इक्वल्स टू माइनस चौबीस। ठीक है दोस्तों, आपको प्रतिस्थापन विधि से रैखिक समीकरण युग्म में वो ज्ञात करना है। आगे देखिए सातवां प्रश्न, इसमें आपको कहा है गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात कीजिए, सौ एक्स स्क्वायर प्लस बीस एक्स यहाँ पे plus one is equals to zero. तो ये दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरण है उसके मूल ज्ञात करने हैं। आगे देखिए आठवां प्रश्न, समांतर श्रेणी आपको दे रखी है, इसमें आपको सर्वांतर और अगले तीन पद वो लिखने हैं। ठीक है, आगे देखिए नौवां प्रश्न, वह समांतर श्रेणी ज्ञात कीजिए जिसका तीसरा पद सोलह और सातवां पद पांचवें पद से बारह अधिक हो। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से ये प्रश्न है वो रहने वाला है।
तो आगे आप देखिए हमारे पास में दसवां प्रश्न आता है, एक त्रिभुज एबीसी बनाइए जिसमें B C is equal to सात सेंटीमीटर, एंगल बी पैंतालीस डिग्री, एंगल ए एक सौ पाँच डिग्री हो। उसके दोस्तों आपको आगे कहा गया है कि फिर एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं ट्रायंगल एबीसी के संगत भुजाओं के चार बटा तीन गुनी हो। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से हमारा ये जो paper है वो रहने वाला है। चलिए दोस्तों अब हम आगे देख लेते हैं। हमारे पास में दोस्तों ग्यारहवां प्रश्न वो आता है। इसमें आपको कहा है छः सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए, केंद्र से दस सेंटीमीटर दूर स्थित एक बिंदु से वृत्त पर स्पष्ट रेखा युग्म की रचना है वो कीजिए और उनकी लंबाइयाँ हैं वो मापिए। आगे देखिए बारहवां प्रश्न, ट्रायंगल ओ पी क्यू में जिसका कोण पी समकोण है, ओ पी सात सेंटीमीटर है, O Q minus P Q बराबर एक सेमी और साइन थीटा कोस थीटा के मध्य मान आपको ज्ञात करना है। आगे दोस्तों आपको मान ज्ञात करना है, ये आपको ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस दे रखे हैं। आगे दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास में चौदहवां प्रश्न आता है। इसमें दोस्तों आपको निम्न बंटन का मध्य ज्ञात करना है। दोस्तों आपको प्राप्तांक और छात्रों की संख्या का टेबल है वो दे रखी है। दोस्तों तो अब आप चौदहवें प्रश्न के आगे पंद्रहवां प्रश्न देखिए। इसमें आपको निम्न बारंबारता बंटन का बहुलक ज्ञात करना है। तो आपको ऊंचाई सेंटीमीटर के अंदर और छात्रों की संख्या है वो दे रखी है। आप दोस्तों बहुलक है वो आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। आगे देखिए सोलहवां प्रश्न, बावन ताश की एक गड्डी को फेंट कर एक पत्ता खींचा जाता है, निम्नलिखित को प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात करनी है। सत्रहवां प्रश्न देखिए, किसी एपी का प्रथम पद पाँच, अंतिम पद पैंतालीस और योग क्या है चार सौ है, तो पदों की संख्या और सार्वंतर ज्ञात करना है। दोस्तों सत्रहवें के अथवा में भी देखिए आपको एक और प्रश्न मिलेगा। इसमें दोस्तों आपको क्या ज्ञात करना है, इसमें आपको प्रत्येक पुरस्कार का मान ज्ञात करना है। तो इस प्रकार से ये प्रश्न रहेगा। जल्दी से दोस्तों इसको आप हल कर लीजिए अपनी कॉपी में। आगे आप देखिए अठारहवां प्रश्न आता है। इसमें दोस्तों आपको बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात करने हैं। ए बी एक वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र दो कॉमा माइनस तीन है। बी के निर्देशांक आपको दे रखे हैं, व्यास की लंबाई भी आपको ज्ञात करनी है। दोस्तों साथ ही अठारहवें के अथवा में देखिए आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको दोस्तों यहाँ पर ज्ञात करना है एक्स और वाई के मन, एक्स और वाई के मध्य मान। ठीक है, ये आपको एक्स और वाई के मध्य मान ज्ञात करना है। आपको दोस्तों बिंदु है उसके यहाँ पर संख्या दे रखी है। ठीक है, ये हमारे पास में समांतर चतुर्भुज है। आगे आप देखिए दोस्तों उन्नीसवां प्रश्न, इसमें आपको बताइए कि निम्नलिखित सत्य है या फिर असत्य है, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि करनी है। तो आपको यहाँ पर तीन स्थितियां हैं वो दे रखी है। दोस्तों चलिए अब आगे देखते हैं। दोस्तों उन्नीसवें प्रश्न के अथवा में देखिए आपको यहाँ पर सिद्ध करना है, सिद्ध करने वाला प्रश्न आया हुआ है त्रिकोणमिति से। दोस्तों बीसवां प्रश्न आप देखिए, गणित की एक परीक्षा में तीस विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त किए गए अंकों का बंटन निम्नलिखित है। तो देखिए प्राप्तकों का एक वर्ग अंतराल और विद्यार्थियों की संख्या। तो दोस्तों आप आसानी से अंकों का बंटन है वो आपको दे रखा है, तो आप यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मार्क्स है वो आसानी से ज्ञात कर सकते हैं।
तो इसमें आप देखिए दोस्तों, बीसवें प्रश्न से आपने पूछा गया था कि इन आंकड़ों से कल्पित माध्य विधि द्वारा माध्य ज्ञात करना था आपको, ठीक है। दोस्तों बीसवें प्रश्न के अथवा में देखिए आपको यहाँ पर एक और प्रश्न मिलेगा। आपको सारणी दे रखी है 400 नियॉन लैंपों के जीवन कालों को प्रदर्शित करती है। तो देखिए जीवन काल घंटों में और लैंपों की संख्या। तो दोस्तों एक लैंप का माध्यिक जीवन काल आपको ज्ञात करना है, यानी कि प्रत्येक लैंप का आपको माध्य के वो निकालना है। दोस्तों तो अब आप आगे देखिए, हमारे पास में अब इस पेपर का इक्कीसवां जो प्रश्न है वो आता है। इसमें आपको रैखिक समीकरण युग्म की जांच है वो करनी है। दोस्तों आपको ये बताना है कि ये रैखिक समीकरण युग्म है वो संगत है या फिर नहीं है, और ये रैखिक समीकरण युग्म से ग्राफी विधि द्वारा हल किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। तो देखिए आपको रैखिक समीकरण युग्म दे रखा है दो x plus y minus six is equals to zero और चार एक्स माइनस दो वाई माइनस चार is equals to zero. ठीक है, ये हमारे पास में रैखिक समीकरण युग्म है। दोस्तों इक्कीसवें के अथवा में आप देखिए, आफ्ताब अपनी पुत्री से कहता है सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आय का था, अब से तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आय का रह जाऊंगा। इस स्थिति को बीजगणितीय और ग्राफीय रूपों में व्यक्त करना है। आगे देखिए बाईसवां प्रश्न, चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के वृत्त पर फैली दो स्पर्श रेखाएं खींचिए जो परस्पर साठ डिग्री के कोण पर झुकी हों। तो ये हमारे पास में बाईसवां प्रश्न है वो रहने वाला है। दोस्तों बाईसवें प्रश्न के अथवा में आप देखिए आपको एक और प्रश्न मिलेगा। आठ सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड ए बी खींचिए, ए को केंद्र मानकर चार सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त और बी को केंद्र लेकर आठ सेंटीमीटर त्रिज्या का एक अन्य वृत्त खींचिए। प्रत्येक वृत्त पर दूसरे वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखाओं की रचना है वो भी आपको करनी है। आगे आप देखिए तेईसवां प्रश्न, इसमें दोस्तों आपको आंकड़ों की माध्यिका पाँच सौ पच्चीस दे रखी है। यदि बारंबारताओं का योग सौ है तो एक्स और वाई के मान आपको ज्ञात करने हैं। तो देखिए वर्ग अंतराल फ्रीक्वेंसी दोनों दोस्तों आपको दे रखी है। तो दोस्तों आपको आगे यहाँ पर तेईसवें के अथवा में एक और प्रश्न दे रखा है, आपको बहुलक ज्ञात करना है। वर्ग अंतराल और बारंबारता दोस्तों आपको दोनों की टेबल है वो दे रखी है। दोस्तों इस प्रकार से हमारा जो Rajasthan board कक्षा दसवीं गणित मैथमेटिक्स का paper है वो कंप्लीट होता है। दोस्तों चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको किस प्रकार से इस paper की जो पीडीएफ है वो अपने मोबाइल में डाउनलोड करनी है। दोस्तों पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल में सबसे पहले गूगल खोल लेना है। दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च करना है, हमारी वेबसाइट का नाम है ज्ञान अलर्ट डॉट कॉम। तो आप देख सकते हैं ये दोस्तों आपको सर्च करना है। जैसे कि मैं सर्च कर देता हूँ दोस्तों। दोस्तों आप जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर कई सारी पोस्ट है वो मिल जाएगी, लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर आना है चार नंबर पोस्ट पर, आप देख सकते हैं। दोस्तों आप जैसे ही आएंगे तो आपको RBSE class ten most important question दो हज़ार बाईस का टैब मिलेगा।
दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप आपको यहाँ पर नीचे जाना है। दोस्तों आप जैसे ही नीचे जाएंगे तो आपको class ten all subject model paper 2022 के यहाँ पर पीडीएफ से वो मिल जाएगी। जैसे कि मैथ paper का आपको पीडीएफ मिलेगा तो डाउनलोड नाउ पर क्लिक कीजिए और इस पीडीएफ को पा लीजिए। दोस्तों हमें पूरा विश्वास है कि आप इन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़कर अच्छे से अच्छे नंबर है वो ला पाएंगे। दोस्तों यदि आपको मेरे ये क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों आप मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।